हेलो आप्रिवान वेल्कम बैक टू मैं चैनल एंड कैसे आप सब आप अच्छे होंगे खुस होंगे मस्त होंगे अपने अपने घरू में होंगे तो आज मैं फिर से आ गई हूं आप लोगों के दीच नया वीडियो लेके और आज का वीडियो है रिव्यू वीडियो कोकोनट ओएल का रिवीडियो में लेके आया हूं तो यह है पतनजली का कोकोनट ओएल तो इसका में रिव्यू देने वाली हों तो आप लोग वीडियो में लाश्ट तक बने रहिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक सेर करें चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सस्क् कर लिजिए और आगे इसी तरह की वीडियो देखते रहें तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट आप लोग बने रहें तो यह देख सकते हैं यह पतनजली का कोकोनट ओएल जो की काफी सुन्दर इसकी डिभी है और इसकी पैकेजिंग बहुत ज्यादा अच्छी लग रही है सुन्दर इसकी पैकेजिंग है और बहुत ही प्यारा इसका कंटेनर है ओयल का तो इसके साथ साथ देखते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है और यह क्या-क्या इसका हम यूज कर सकते हैं तो आगे मैं सारी बात आपको बताने वाली हूं तो सबसे पहले तो बात करते हैं इसक ज्यादा इसका प्राइज नहीं है सेवन्टी टू इतना ज्यादा भी नहीं होता है तो सेवन्टी टू रूपीज में 200 ml हमें कोकोनट का ओयल मिल रहा है पतंजली का जो है तो यह कापी अच्छा ओयल है इसका हम बहुत सारा यूज कर सकते हैं जैसे कि हम अपनी हैस के लिए बोडी मसाज के लिए हम इसका यूज कर सकते हैं बहुत ही बैनिफिसल है और यह देख सकते हैं यह है इसके अंदर का जो ओयल है क्योंकि यहां पर थोड़ा ठंड है आजकल बारिस है तो इस वज़े से यह थोड़ा सा जम गया है और देखिए कितना अच्छा लग रहा है बिल्कुल भी इसको देखने से नहीं लग रहा है कि इसमें बिल्कुल मिलावट होगी और इसके काफी फायदे हैं मैं खुद यूज कर रही हूँ दो साल से मैं दो तीन साल से इसका यूज कर रही हूँ अपने हैर्स के लिए भी मैं इसका यूज करती हूँ और बेबी के म तो अच्छा है और यह बेवीज के हैस के लिए भी काफी अच्छा होता है तो यह देख सकते हैं आप मैंने इसको हाथ में लिया तो यह जैसे जमा हुआ था जैसे हाथ में लिया तो एकदम से पिखल गया तो यह होता ठंड में एकदम जम जाता है इसलिए ठंड में इसका ज् कब्रोट को ये बढ़ाता है और हमारी हैंस में जो जाता है बच्चों को कफी यह और हैवी हेः चुटकारा मिलता है जो dandruff की समस्या होती है और बच्चू का जो dandruff होता है उससे भी काफी आराम मिलता है तो dandruff में तो ये काफी काम करता है dandruff को दूर करने के लिए और हमारे hairs की growth को भी अच्छा रखता है और ये तो मैं नहीं कहूंगी कि इससे hair fall नहीं होता है क्योंकि hair fall तो हमारा कभी भी नहीं रुखता हम कुछ भी यूज कर ले लंबे बाल है तो तूटते ही है थोड़े बहुत तो बाल हमारे तूटते है लेकिन ये hairs को मजबूत जरूर बनाता है थोड़ा सा hair fall तो सबका होता है जो कि आदे से बाल तूट जाता है बाल जड़ से नहीं नेकलते और आदे से जो बाल तूटते वो तो बढ़ी जाता है उसमें कोई समस्या नहीं है तो ये काफी अच्छा है हमारे hairs के लिए तो ये काफी अच्छा है hairs के साथ-साथ इस ओयल से हम अपने body को भी massage कर सकते हैं और काफी टाइम ऐसा होता है कि हमारी स्कीन धूप से जल जाती संबन हमारी स्कीन में हो जाता है तो उस condition में भी आप इसका यूज कर सकते हैं जिस पार्ट में आपका संबन है तो उतने एरिया में आप इसको अच्छे से इससे massage कर ले रात के टाइम पर क्योंकि दिन में नहीं कर सकते दूप में अगर इसको लगा के जाएंगे तो और ज्यादा संबन होगा तो रात में अगर इस ओयल से आप अच्छे से उस एरिया पर लगा ले अपने हाथ पर जितना भी आपका संबन है तो इससे इसकी नॉर्मल होती है क्योंकि मॉर्निंग में आप उसे साफ कर लेंगे बहुत अच्छे से तो उसके बाद कोई भी वाड़ी लोसन आप लगा ल को जाती है जैसे हमारा हाथ कहीं पर जल जा रहा है या दूठ से जल जा रहा आए चाई से जल जा रहा और नर्मली तो ताजा घाओ जो मतलब हमारे हाथ पर जहां पर जलता है वहां पर हो जाता है उस कंडिशन में अगर हम इस ओयल को लगाते हैं तो जो जला हुआ होता है जो चोट होती है और जो ठीक हो जाती है लेकिन जो घाओ रह जाता है जला हुआ निसान रह जाता है जो कि देखने में ब बिल्कुल भी नहीं दिखता है और नॉर्मल आपकी स्किन पहले जैसी हो जाती है तो आप इस कंडिशन में भी इसका यूज कर सकते हैं तो यह थे इस ओयल के फायदे और समर्स के लिए काफी अच्छा है यह समर्स में अगर हमारी मैंने जो आगे बता कि स्किन बर्न हो जाती है तो तब यह काम आता है और सबसे इंपर्टेंट बात कि छोटे बच्चू के मसाज के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है और इसमें कुछ निये कि elders के लिए है या यह मतलब बच्चू के लिए है यह सब के लिए काम आएगा क्योंकि इसमें कोई chemical नहीं है यह बहुत नेटरली है और इसका हैर मसाज के लिए भी यूज कर सकते हैं समर्स में winter में आप इसका बिल्कुल यूज ना करें बच्चू के लिए क्य लिए तो यह काफी अच्छा है तो आई हूप आपको मेरा यह रिव्यू वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें चैनल पर नई है तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर दें बैल आइकन जरूर दबादे जिससे मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास आते रहें तो मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टेक केर और बाइबाइ फ्रेंड्स